गाड़ी अगर नहीं भी होगी तो भी चल जाएगा लेकिन जिस दिन अनाज नहीं होगा उस दिन मारे जाओगे ये गाड़ी गोड़े सब बोल जाओगे आप आपके गले में सोने की चैन जरूरी नहीं है अनाज जरूरी है फल और सबजियां जरूरी है आए दिन किसान आतम महत्या कर रही हैं गन्य के जूस के ठेले पर हम गन्य का जूस पीने जाते हैं 10 रुपे के जगह 12 रुपे लगा दिये तो 2 रुपे के लिए कसमीर से कन्या कुमारी तक इतना सोर मचा देते हैं जाने इसने कितने मांग लिये, उसकी मेहनत पर तो नजर डालिये साहब, 45 डिगरी तापमान में भी धूप में जलता है वो, उसके ठेले पर कोई A.C. नहीं है, जो पूरा दिन अराम से बेठा रहेगा, ओटो वाले ने 10 रुपे के जगए 12 रुपे बोल दिये, तो अरे भाई साब 12 कैसे बोल दिये, अरे यार जो ये छोटे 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 गरीब आदमी होते हैं ना, हम उनी पर गर्जते और बरसते हैं, पर जहां आपको 90 डिगरी के कोण पर मोड़ कर, हाथ देकर पैसे निकाल लेते हैं, वहाँ पर नहीं बोलेंगे, दो चार रुपे किसी को देंगे तो आपको दुआएं देगा, कोई गाड़ी लेने जाते हैं तो वहाँ पर कभी बोला कि बाई साब ये तो बहुत ज़्यादा ले रहे हो, सोने की जवेली डिने जाते हो तो वहां बोला कि बाई साब ये तो बहुत ज़्यादा ले रहे हो नहीं ना आखे बंद करके पैसे भर देते हो क्योंकि हम दादा गिरी गरीब आदमी पर चलाते हैं ये शोरूम वाले सहन नहीं करते जिन्दगी की सबसे जरूरी चीज हमें सबसे सस्ती मिलती है पता है क्यों इन किसानों की बदोलत अगर किसान को यूही मारा गया ना तो लिख कर दे सकता हूँ एक दिन पूरी दुनिया मरेगी मैं ये बात उन सब लोगों को बोल रहा हूँ जो किसानों पर गरीबों पर रोब दिखाते हैं उन सब को बोल रहा हूँ किसानों को और गरीबों को इने दबाव मत इनकी बदोलत ही हम चल रहे हैं हम दो-दो रुपे में ना तो अमीर होंगे और ना ही गरीब और उनका दो दो रुपे करके परिवार पल जाएगा ये सोच हमें बनानी है अगर ये बातें आपको सही लगती हैं तो गुमा दो इस वीडियो को पूरे भारत में पेज को फोलो नहीं करोगे तो चलेगा पर इस वीडियो को सेर जरूर करना धन्यवाद झाल